बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, सुबह बखैर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अपने घरों में खैरियत से होंगे। दार अरक़म ऑनलाइन क्लासेस में आपको खुश आमदीद। मैं हूं आपकी उर्दू टीचर और आज हम अपने उर्दू के लेक्चर नंबर पंद्रह वर्कबुक सफ़ा नंबर उनतीस और तीस पर हर्फ हमज़ा लिखना सीखेंगे। लेकिन उससे पहले हम हमज़ा के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये कहाँ पे इस्तेमाल होता है।
अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम आपको ऐसे अल्फाज बताएंगे कि जिनके दरमियान में हमज़ा का इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल अल्फाज में कैसे किया जाता है, चलिए आपको दिखाते हैं। जब भी अल्फाज में अलिफ़ के बाद वाव, छोटी ए या बड़ी ए का इस्तेमाल हो तो उसके ऊपर हमज़ा लगाई जाती है, जैसे कि नाओ, खाओ, जाओ, ताई, भाई, लाई, चाय, गाय, आए। तो देखा आप लोगों ने, अलिफ़ के बाद वाव, छोटी ए और बड़ी ए का इस्तेमाल जब हुआ तो उसके ऊपर हमज़ा का इस्तेमाल किया गया। इसी तरह जब वाव के बाद छोटी ए या बड़ी ए आए तो भी उसके ऊपर हमज़ा का इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि बोई, धोई, खोई, रोए, बोए, धोए। देखा आपने, वाव के बाद जब छोटी ए और बड़ी ए का इस्तेमाल अल्फाज में आया तो उसके ऊपर हमज़ा का इस्तेमाल भी किया गया।
आप अपनी उर्दू की वर्कबुक का सफ़ा नंबर उनतीस निकालें, फिर काम शुरू करें। ये वाला, जी हाँ। तो आपको याद है ना, अपना काम शुरू करने से पहले क्या करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं, ठीक है। तो जल्दी से आप पढ़ लें, फिर देखते हैं कि आज का हमारा नया हर्फ दोस्त कौन सा है। लेकिन उससे पहले आज की डेट लगाएं और दिन क्या है, जुमेरात, जुमेरात को टिक कर लें। अरे ये तो जाना पहचाना सा लग रहा है, ऐसा कोई आपने हर्फ सीखा है? जी हाँ, बिल्कुल इसी शक्ल का हमने आइन सीखा है। आइन भी ऐसे ही होता है ना, तो हमने सीखा है आइन, और ये भी उसी के जैसा लग रहा है, है ना। लेकिन नहीं, इसको हम क्या बोलते हैं, ये कौन सा हर्फ है? ये है हमज़ा। और हमज़ा की आवाज़ कैसी होती है? हमज़ा की आवाज़ होती है हमज़ा अ, ठीक है। तो चलें इसको ट्रेस करें। सबसे पहले आपने पोजीशन डॉट से जैसे आइन बनाते हैं वैसे ही बनाएंगे, ये देखिए, और छोटा सी, जैसे एक सी की शक्ल भी होती है इसकी, और फिर स्लांट लाइन ऐसे, और लाइन को टच कर देंगे। यहाँ पे आके हमारा हमज़ा ख़त्म हो गया। लेकिन जो आइन होता है वो ऐसे लाइन से नीचे जाता है बड़ा सा, लेकिन ये लाइन पे आके टच होकर ख़त्म हो गया, यहीं पे इसका काम ख़त्म। और ये क्या बन गया हमारा हमज़ा। अब देखते हैं हमज़ा से क्या क्या बनता है। हमज़ा आ डायरी, हमज़ा आ जायका। लेकिन परेशान ना हो आप बिल्कुल भी, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि डायरी तो डाल से बनती है और जायका ज़ाल से बनता है। जी, क्योंकि हमज़ा से कोई चीज़ नहीं बनती, हमज़ा सिर्फ लफ्ज़ों के दरमियान में इस्तेमाल होता है। ठीक है, जैसे ये देखें, ये डायरी में इस्तेमाल हुआ और यहाँ पे जायका में नज़र आ रहा है ना आपको। तो ये लफ्ज़ों के दरमियान में इस्तेमाल होता है, इससे कोई चीज़ नहीं बनती, तो इसलिए हम इसको ऐसे ही याद करेंगे, हमज़ा आ डायरी, हमज़ा आ जायका। और यहाँ पे आपने डायरी में अपनी पसंद का कोई भी कलर जो आपको पसंद है वो करेंगे। तो चलें अगले सफ़े की तरफ। अगला सफ़ा है हमारा सफ़ा नंबर तीस। यहाँ पे भी आज की डेट और दिन को टिक करेंगे और यहाँ पे एक बार फिर से हमज़ा को ट्रेस करेंगे पोजीशन डॉट से। ये देखिए ऐसे स्लांट लाइन और इसको टच कर दिया। ठीक है, ये आपको आता है अच्छी तरह से लिखना क्योंकि आप पहले सीख चुके हैं आइन बनाना, तो ये आज का काम आपका बहुत इजी है। डॉट्स पे भी आपने बिल्कुल इसी तरह से, ये देखिए एक कर्व है और ये स्लांट लाइन ऐसे, ये बन गया हमारा हमज़ा। और जब आपने खुद से लिखना है तो पोजीशन डॉट से ये देखिए कर्व और ये स्लांट लाइन जो कि लाइन को टच करेगी और हमारा काम ख़त्म। ये आपने फुल पेज कंप्लीट करना है और जैसे ही आपका ये काम कंप्लीट हो जाएगा तो आपने क्या बोलना है, अल्हम्दुलिल्लाह। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।